जय हिंद दोस्तों, अगर आप CUET 2024 एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आज की इस वीडियो में मैं आपको 3 BIG UPDATES बताने वाला हूं CUET 2024 का। ऐसा तीन बड़ा अपडेट जिसको अगर आपने मिस कर दिया तो आपके लिए बहुत बड़ा डिसएडवांटेज है, और अगर आपने इन चीजों को समझ लिया, सीख लिया तो आपके लिए एडवांटेज ही एडवांटेज है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले एक इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता दूं कि जितने भी बच्चे CUET एग्जाम को क्रैक करना चाहते हो बिल्कुल शिद्दत से, मतलब ऐसे वैसे नहीं कि लाइटली ले लिया कुछ भी नहीं, अगर तुम्हारे अंदर डेडिकेशन है और अगर तुम्हें CUET का रोड मैप चाहिए, अगर तुम्हें कैसे पढ़ना है, क्या क्या टाइम टेबल होगा, how to prepare, how to study, कैसे फोकस करे, कैसे एग्जाम निकाले, सारे study material, tips, strategy, each and everything तुमको हमारे नए चैनल पर मिलेगी, जिसका लिंक इस वीडियो के कमेंट में पिन है। हमने अभी अभी एक नया चैनल बनाया है जिसका नाम है मृण्मय मोटिवेशन। वहां पर जाओ और उसको सब्सक्राइब कर लो, उसका लिंक तुमको इस वीडियो के कमेंट में और डिस्क्रिप्शन में पिन मिलेगा। यह चैनल हमने स्पेशली इसीलिए बनाया है ताकि इस चैनल पर जो अपडेट वगैरह होती है ना, उससे चैनल भर जाता है, तो जितनी भी स्ट्रैटेजी और प्रिपरेशन या टाइम टेबल वो सारी चीजें नहीं आ पाती है ढंग से, इसीलिए वो जितने भी स्टडी से रिलेटेड चीजें होंगी, आपके एग्जाम को निकालने वाली चीजें, वो सारी हमने उस कमेंट में पिन कर दिया। चैनल का लिंक मृण्मय मोटिवेशन, उस पर चले जाओ, 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट होते ही उसमें पहला वीडियो आ जाएगा और तुमको नोटिफिकेशन बेल दबा के रखना है। बात खत्म, जाओ जाके उसको ज्वाइन कर लो अगर you want to crack CUET 2024। बात खत्म। अब मेरी बात सुनो, सबसे पहला जो अपडेट आया है आपके CUET एग्जाम का वो है इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से related, and it is great good news, it is big good news for you. Allahabad university के बारे में भैया बोला यह जा रहा था कि शायद इस बार इलाहाबाद यूनिवर्सिटी CUET से निकल जाएगी, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी CUET से निकल जाएगी, जबकि इलाहाबाद यूनिवर्सिटी CUET का one of the major university है। लेकिन अब यह कंफर्मेशन हो चुका है कि आपके CUET 2024 में इलाहाबाद यूनिवर्सिटी है, और अगर आपको इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना है तो आपको CUET एग्जाम देना पड़ेगा। और क्या सब्जेक्ट लेना है, देखो ऐसे तो तुमको पूरा सब्जेक्ट CUET के वेबसाइट पे जाकर दिख जाएगा, लेकिन मैं एक एग्जांपल के तौर पे दिखा रहा हूं कि जब तुम CUET के वेबसाइट पे जाओगे, वहां पर यूनिवर्सिटी सेक्शन पे जाकर तुम इलाहाबाद यूनिवर्सिटी क्लिक करोगे तो तुम्हारे सामने ऐसा लिस्ट खुल जाएगा। अब इसको देखना कैसे है कि मान लो तुमको बैचलर ऑफ आर्ट्स करना है, तुमको क्या करना है, तुमको बीए करना है, तो बीए के लिए यहां पे दे रखा है कि तुम कोई भी एक लैंग्वेज ले लो, कोई भी एक लैंग्वेज जो भी यहां रिक्वायरमेंट है, Hindi, English, Urdu, Arabic, Persian, जो भी जो भी चीजें जो भी तुमने दे रखा है, नहीं दिया एक लैंग्वेज, उसके बाद तुमको दो डोमेन पेपर देना पड़ेगा, दो डोमेन पेपर, जैसे कि इकोनॉमिक्स, पॉलिटिकल साइंस, सोशियोलॉजी, उसके बाद साइकोलॉजी, उसके बाद एंथ्रोपोलॉजी, उसके बाद हिस्ट्री, जियोग्राफी, संस्कृत, कोई भी दो तुम डोमेन का पेपर दोगे और एक जनरल टेस्ट का पेपर भी तुम दोगे सेक्शन 3 में से, जिसके बेसिस पे तुम्हारा इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में एडमिशन होगा। अब यहां पर एक बड़ा कंफ्यूजन मैं सॉल्व कर दूं, जैसे कि कोई बच्चा डीयू में जाना चाहता है, कोई साइंस या कॉमर्स का स्टूडेंट है, उसको डीयू से बीए करना है तो वो साइंस या कॉमर्स वाला ही पेपर देगा डीयू के केस में। लेकिन अगर तुमको इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में जाना है तो इस केस में अगर तुम साइंस के स्टूडेंट हो या कॉमर्स के स्टूडेंट हो तो तुमको स्पेशली, स्पेशली दो डोमेन देना पड़ेगा जो बीए वाला है, जैसे political science, history, geography, sociology, psychology, कुछ भी दो, लेकिन दो डोमेन देना पड़ेगा। और बात करें बीएचयू का तो बीएचयू में कोई डोमेन नहीं देना है, सिर्फ लैंग्वेज और जनरल टेस्ट, और जेएनयू में भी सिर्फ लैंग्वेज और सिर्फ जनरल टेस्ट देना है एंड उसी के बेसिस पे तुम्हारा एडमिशन हो जाएगा। क्लियर? Very good. सेकंड जो सबसे बड़ा अपडेट, सबसे ज्यादा दिमाग हिला देने वाला अपडेट यहां पर आया है वो है कि भैया इस बार जो आपका REGISTRATION है वो एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि 20 लाख से भी ज्यादा REGISTRATION इस बार होने वाले हैं। CUET के इतिहास में सबसे ज्यादा बड़ा REGISTRATION, नंबर ऑफ REGISTRATION इस साल होने वाला है। इस साल यह तो अनुमान लगाया जा रहा है कि भैया 22 लाख भी क्रॉस कर जाएगा इस साल का, ठीक है, 22 लाख से भी ज्यादा इस साल बच्चे फॉर्म भर देंगे। अब तुम बोलोगे सर इतना ज्यादा फॉर्म भरा जाएगा तो ऐसा नहीं होगा कि 22 लाख बच्चे एग्जाम देने आएंगे, ऐसा नहीं होगा। 22 लाख बच्चे फॉर्म भरेंगे तो आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि 16, 17, 18 लाख तक बच्चे इस साल CUET का एग्जाम दे सकते हैं। तो सोचो इतना मतलब CUET के इतिहास में आज तक इतने सारे बच्चों ने एक बार में इतना फॉर्म नहीं भरा। क्यों नहीं भरा? क्योंकि आज से कुछ साल पहले तक उतना अवेयरनेस नहीं था, अभी अवेयरनेस बढ़ चुका है, अगले साल और बढ़ जाएगा। तो दिन पर दिन CUET भारत ही नहीं पूरे विश्व का सबसे बड़ा एग्जाम बनते जा रहा है अंडर ग्रेजुएट लेवल पे। समझ गए क्यों इतने सारे बच्चे आएंगे? क्योंकि भैया जेई वाले बच्चे बैठे हैं आपके साथ एग्जाम देने के लिए, नीट वाले बच्चे भी बैठे हैं आपके साथ एग्जाम देने वाले, ड्रॉपर्स बच्चे भी बैठे हैं जो पिछले साल दिए थे वो भी एग्जाम देंगे, और आप जो इस साल Class 12 दोगे आप भी एग्जाम दोगे। तो कंपटीशन का स्तर सोचो किस स्तर पे होगा। अब ऐसा नहीं है कि तुम ये एग्जाम निकाल नहीं पाओगे, बट मैं बार बार बोलता हूं, बिल्कुल तुमको एक जेन्युइन बात बता रहा हूं कि तुमको अपने पास बैकअप रखना चाहिए। इतना ज्यादा कंपटीशन अगर होगा, इतना ज्यादा कंपटीशन, तो तुमको एक ऐसा कॉलेज अपने पास रखना पड़ेगा कि चाहे अगर इसमें ना भी निकले, CUET ना निकले, अगर एक परसेंट भी ले लो तो तुमको भारत का कोई अदर टॉप यूनिवर्सिटी तो मिल जाए। तो उस केस के लिए तुम्हारे पास जो सबसे बेस्ट ऑप्शन है वो है COLLEGE VIDYA डॉट कॉम। यह है COLLEGE VIDYA डॉट कॉम का वेबसाइट और इसका लिंक इस वीडियो के कमेंट में पिन है, COLLEGE VIDYA डॉट कॉम। आज के समय प्रमोशन नहीं कर रहा हूं, सुनो ध्यान से, आज के समय COLLEGE VIDYA डॉट कॉम भारत का सबसे बड़ा ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म है, जहां पर भारत के जितने भी बड़े से टॉप से टॉप यूनिवर्सिटी जो ऑनलाइन डिस्टेंस लर्निंग प्रोवाइड करते हैं आपके घर से, वो सारे के सारे इस वेबसाइट पर लिस्टेड है। और यहां पर अगर तुमको किसी भी टॉप यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना है, चाहे तुम बीए करो, बीकॉम करो, बीएससी, बीबीए, बीटेक, कुछ भी करो, तुमको कोई भी Entrance Exam देने की जरूरत नहीं है। जैसे ही तुम्हारा ट्वेल्थ खत्म हो या फिर अगर तुम कोई ड्रॉपर हो, तुम्हारा Board Exam हो चुका है, तुम डायरेक्ट COLLEGE VIDYA के वेबसाइट पे आकर एडमिशन अपना कंफर्म कर सकते हो किसी भी यूनिवर्सिटी में। इससे होगा क्या कि तुमको बैकअप मिल जाएगा, तुम्हारे पास भारत का एक टॉप कॉलेज मिल गया जो कि ऑनलाइन है। अब इसमें तुमको फीस भी बहुत बचेगा क्योंकि ऑनलाइन है, डिस्टेंस है, फीस कम लगेगा तो भैया खर्च कम होगा, खर्च कम होगा तो पढ़ाई पे ज्यादा फोकस कर पाओगे, ज्यादा नया स्किल सीख पाओगे घर पे बैठे बैठे। एंड घर पे बैठे बैठे ही भारत के टॉप बड़े से बड़े कंपनी में तुम्हारा जॉब लगेगा, लग चुका है, लाखों बच्चों का लग चुका है। इस वेबसाइट पे जाओ, इसकी लिंक इस वीडियो के कमेंट में पिन है, और COLLEGE VIDYA वाले तुमको तब तक तुम्हारा साथ देंगे जब तक तुम्हारा जॉब नहीं लग जाता। और अगर तुम्हारा फॉर एग्जांपल CUET के थ्रू भारत के टॉप कॉलेज जैसे कि बीएचयू, जेएनयू, जामिया, डीयू कहीं पर एडमिशन हो जाता है तो भी तुम COLLEGE VIDYA से पढ़ाई कर सकते हो, डुअल डिग्री कर सकते हो, एक बार में दो दो डिग्री तुम कर सकते हो।
एक बार में ये पॉसिबल है, भारत सरकार ने अलाउ कर रखा है। तो तुम जाकर अपना बैकअप क्रिएट कर लो और CUET एग्जाम देते रहो। निकल गया तो अच्छी बात है, नहीं निकला तो तुम्हारे हाथ से कॉलेज या यूनिवर्सिटी नहीं जाएगा। Link in the description and comment में गिवन है। क्लियर? Very good. अब सुनो मेरी बात, अब बात आती है आखिरी और थर्ड सबसे बड़ा अपडेट। देखो तुमको डरना नहीं है, मैं बिल्कुल बता रहा हूं तुमको डरना नहीं है। बहुत बच्चे जो ये सोचते हैं कि भैया CUET एग्जाम अगर इजी है तो why maximum student fail in CUET exam, क्यों ज्यादातर स्टूडेंट CUET एग्जाम को नहीं निकाल पाते, इसका क्या रीजन है? अब देखो इसका मैं तुमको एक प्रैक्टिकल आंसर देता हूं, अगर तुमने ये चीज सीख लिया तो तुम ये एग्जाम निकाल लोगे। बात इतनी सी है, पहला जो रीजन है कि बच्चे जो होते हैं टेक्स टू कैजुअली, बहुत ज्यादा कैजुअली ले लेते हैं बहुत सारे स्टूडेंट। बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं, पढ़ते ही नहीं है। बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं, ट्राई टू क्रैक, एक सेकंड ये देखो, try to crack in one month. बहुत सारे बच्चे सिर्फ एक महीने में CUET एग्जाम को क्रैक करने का सोचते हैं। क्रैक हो जाएगा, एक महीने में क्रैक हो जाएगा, मैं गारंटी देता हूं, अच्छे से पढ़ोगे तो हो जाएगा। लेकिन if you are expecting कि एक महीने में पढ़ के तुम डीयू चले जाओ, that is not possible. वो तभी पॉसिबल हो सकता है जब आप अपने Board Exam में भी, Class 12 में भी एक्स्ट्राऑर्डिनरी बच्चे रहे हो 99% वाले, तब जाकर तुमको सिर्फ लैंग्वेज और जनरल टेस्ट पे फोकस करना है और तुम्हारा डोमेन तो स्ट्रांग होगा ही क्योंकि तुम टॉपर रहे होंगे, तो तुम डीयू निकाल लोगे। लेकिन लास्ट के एक महीने के लिए CUET को मत छोड़ो। अभी जो तुम्हारा Board Exam का गैप है जो चल रहा होगा या फिर कोई ड्रॉपर है, तुम्हारे पास जो भी समय मिलता है ना, उसमें कम से कम एक घंटा लैंग्वेज जनरल टेस्ट को प्लीज दो, क्योंकि डोमेन तो तुम पढ़ ही रहे हो अभी ट्वेल्थ में वही पे देना है, लेकिन लैंग्वेज जनरल टेस्ट को कम से कम एक घंटा दो, कम से कम। इससे क्या होगा कि Board Exam खत्म होते ही तुम्हारे अंदर प्रेशर नहीं आएगा, समझ गए, तुमको प्रेशर नहीं झेलने को मिलेगा। और तीसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि बच्चे क्या करते हैं, डोंट फोकस ऑन एप्टीट्यूड. बच्चे एप्टीट्यूड पे फोकस ही नहीं करते तो कहां से एग्जाम निकलेगा। अरे भैया हर चीज, हर चीज आज के समय हमने अपने टेलीग्राम पे, ये देखो हमारा टेलीग्राम है, लगभग 18,000 बच्चे इसको ज्वाइन कर चुके हैं। यहां पर हर चीज फ्री ऑफ कॉस्ट में मैं तुमको दे रहा हूं बिना कोई पैसे लिए। तो जब फ्री ऑफ कॉस्ट में हमारे टेलीग्राम पे इतना कुछ दे रखा है तो तुम क्यों नहीं पढ़ रहे हो भैया, क्यों नहीं पढ़ रहे हो? यहां पर तुमको नोट्स हो गया, मॉक टेस्ट हो गया, स्टडी मटेरियल आने वाले टाइम पे सब मिलेंगे। तो हमारे टेलीग्राम पे आ जाओ भैया, UntoldMak हमारे टेलीग्राम का नाम है, इसका कमेंट भी तुमको नीचे इसके लिंक भी पिन मिल जाएगा, कमेंट में ही मिल जाएगा, पिन मिल जाएगा। जाओ इस टेलीग्राम को चेकआउट करो, बात खत्म। अब भैया तुमको इतनी चीजें हमने फ्री में दे दिया, तब भी तुम उन लोगों का बात मान रहे हो जो तुमको कोर्स के नाम पे डरा रहे हैं। मैं तुमको बार बार बोल रहा हूं, भले कंपटीशन कितनी भी स्ट्रांग क्यों ना हो जाए, याद रखना मैक्सिमम बच्चे फोकस नहीं करेंगे। लेकिन अगर तुम फोकस कर देते हो, अभी से कर देते हो, तो तुम ये एग्जाम को निकाल जाओगे। मैं जनवरी से बच्चों को फोकस रहने के लिए बोल रहा हूं, अभी मार्च आ चुका है, तो अब फोकस हो जाओ, एग्जाम निकल जाएगा और उसके बाद तुम्हारी जिंदगी संवर जाएगी, समझ गए। और अगर फिर भी नहीं होता है, फिर भी, फिर भी अगर टॉप कॉलेज नहीं निकलता है CUET के थ्रू, तो घबराते क्यों हो? COLLEGE VIDYA है तुम्हारे साथ, मैं हूं तुम्हारे साथ, सारी चीजें दे रखी है, तुम्हारा एडमिशन तो फिर भी भारत के टॉप कॉलेज में होगा, क्यों घबरा रहे हो? डोंट वरी, बस पढ़ाई पे फोकस करो, सब हो जाएगा। तो क्या करना है तुमको, तीन लिंक दे रखा है, एक टेलीग्राम का लिंक है उसको ज्वाइन कर लेना फॉर फ्री स्टडी मटेरियल, एक हमारे सेकंड मृन्मय मोटिवेशन जो चैनल है उस पर 1000 सब्सक्राइबर कराओ, उसके बाद आपका स्ट्रैटेजी वीडियो आएगा, कैसे एग्जाम क्रैक करें, कैसे पढ़ाई करें, सारी चीजें वहां बताएंगे। और तीसरा जो है कि आपको COLLEGE VIDYA का लिंक मिल जाएगा, जाओ जाकर उसको चेकआउट करो। भारत के टॉप कॉलेज में बिना किसी Entrance Exam के तुम्हारा एडमिशन हो जाएगा। शुक्रिया वीडियो देखने के लिए, thank you so much for watching this video. मिलते हैं अगले वीडियो में। Love you, tata, bye bye, जय हिंद।